You open my eyes, and I'm ready to go. Let me into
एपिसोड के स्टार्ट में हमें तांजीरो की टीम को दिखाया जाता है, जिनकी कंडीशन बिल्कुल भी अच्छी नहीं रहती, क्योंकि सीजन टू के एंड में उनने अपर रैंक सिक्स से फाइट की होती है। इसी बीच वहां पर काकुशी आता है, जो कि उनकी कंडीशन खराब देखकर भागकर उनके पास जा रहा होता है। अदर साइड हमें हासिरा के लीडर को दिखाया जाता है, जिसकी कंडीशन भी बिल्कुल भी अच्छी नहीं रहती, पर वो खुश लग रहा होता है, क्योंकि सौ सालों में पहली बार किसी डीमन स्लेयर ने अपर रैंक सिक्स के डीमन को हराया होता है, जिसके चलते ही उसे एक उम्मीद की किरण नजर आती है कि उनकी इस जनरेशन में काफी ज्यादा दम है और वो फाइनली जाकर डीमन और खासकर मुजान का खात्मा कर सकते हैं। जिसके बाद सीन इन्फिनिटी कैसल में पहुंचता है, जहां पर अपर रैंक थ्री अकाजा मौजूद होता है और यहाँ पर उसके रोंगटे खड़े हो गए होते हैं, क्योंकि उसे समझ में आता है कि यदि वो काफी सालों के बाद इन्फिनिटी कैसल में आया है, इसका मतलब किसी अपर रैंक डीमन को मार दिया गया है। जिसके बाद हमें काफी ब्यूटीफुल एनिमेशन के साथ अकाजा को मीटिंग प्लेस में जाते हुए दिखाया जाता है, जहां पर अकाजा की मुलाकात अपर रैंक डीमन फाइव ग्यूको से होती है, जो कि ये देखकर काफी खुश होता है कि नब्बे सालों के बाद वो सारे डीमन यहाँ पर मिलने वाले हैं। इसी बीच हमें अपर रैंक डीमन फोर हैंटेंगू को दिखाया जाता है, जो कि एक काफी डरपोक डीमन होता है। इसी बीच अकाजा पूछता है कि क्या लॉर्ड मुजान यहाँ पर पहुंच गए हैं, जिस पर उसे जवाब मिलता है कि अभी तक वो नहीं आए हैं। इसलिए अकाजा फिर से पूछता है कि क्या अपर रैंक वन यहाँ पर पहुंच चुका है, और वहीं उसे जवाब मिल पाता इसके पहले ही अपर रैंक टू डोमा वहां पर पहुंच गया होता है, जो कि काफी फ्रेंडली तरीके से अकाजा से मिलने आया होता है। और वहीं पर अकाजा को उसकी ये हरकत पसंद नहीं आती और हमें साफ-साफ समझ में आता है कि अकाजा डोमा को पसंद नहीं करता, जिसकी वजह से वो यहाँ पर डोमा का मुंह ही तोड़ देता है। पर वहीं पर अकाजा की इस हरकत के बावजूद भी डोमा उस पर नहीं भड़कता और वो काफी चिल होकर उससे बातें कर रहा होता है। तभी हमें दिखाया जाता है कि अपर रैंक वन कोकुशिबो वहां पर ऑलरेडी मौजूद होता है और उसने ये सारा कांड देखा होता है और तभी वो बताता है कि लॉर्ड मुजान यहाँ पर पहुंच चुके हैं। जिसके बाद हमें मुजान को दिखाया जाता है, जो कि अपनी पूरी लेबोरेटरी के साथ वहां पर पहुंच गया होता है और उसे पता होता है कि ऑलरेडी अपर रैंक सिक्स मारा जा चुका है, जिससे उसे थोड़ी तकलीफ होती है। पर यहाँ पर उसने सबको इसलिए बुलाया होता है क्योंकि उसे ब्लू स्पाइडर लिली के बारे में उनसे जानकारी चाहिए होती है और जब इसके बारे में वो डीमन से पूछता है तो कोई भी उसे जवाब नहीं दे पाता, जिसकी वजह से मुजान को काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वहां पर वो तबाही मचा देता है। बट वहीं अपर रैंक फाइव मुजान को बस झूठे वादे कर रहा होता है, जिसकी वजह से मुजान का दिमाग सटक गया होता है और वो अपर रैंक फाइव का सिर ही उखाड़ देता है।
जहां इसके बाद वो सबको चमकाते हुए कह रहा होता है कि उसे ब्लू स्पाइडर लिली के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन चाहिए और वहीं पर इन सारी चीजों के बारे में वो यहाँ पर अपर रैंक 5 और अपर रैंक 4 को काम देता है कि वो उसकी इंफॉर्मेशन ढूंढ के उसे लाके दें। जिसके बाद मुजान वहां से चले गया होता है। वहीं मुजान के जाते साथ ही यहाँ पर डोमा अपर रैंक 5 से पूछता है कि वो भला अकाजा को क्या इंफॉर्मेशन देने वाला था, जहां पर उसे कुछ पता चल पाता इसके पहले ही अकाजा आकर डोमा का सर ही उड़ा देता है। इस चीज के चलते ही अपर रैंक 1 आकर वहां पर अकाजा के हाथ को काट देता है और उसे यहाँ पर रुकने के लिए कह रहा होता है, क्योंकि यहाँ पर उसे अकाजा की हरकतें पसंद नहीं आ रही होती, क्योंकि वो यहाँ पर अपने साथियों से अच्छा बिहेव नहीं कर रहा होता, साथ ही साथ अपनी मनमर्जी कर रहा होता है। इसी बीच हमें पता चलता है कि डोमा से अकाजा इसलिए जलता है क्योंकि डोमा अकाजा के काफी बाद में आया होता है, उसके बावजूद भी उसने अपर रैंक 2 की सीट हासिल कर ली होती है, जिसकी वजह से ही अकाजा डोमा से काफी ज्यादा जल रहा होता है। इस चीज को सुनने के बाद हमें अपर रैंक 1 का फेस दिखाया जाता है जो कि काफी भयंकर होता है और वो यहाँ पर अकाजा को वार्निंग देकर 9-2-11 हो गया होता है, जिससे अकाजा के भी रोंगटे खड़े हो गए होते हैं। बट वो अपर रैंक 1 को प्रॉमिस करता है कि वो उसे जरूर मार कर रहेगा। जिसके बाद हमें तांजीरो को दिखाया जाता है जो कि एक अपने मेहमान की सेवा कर रहा होता है और ऐसा करते हुए वो उससे उसका नाम पूछ रहा होता है, पर वो बंदा तांजीरो को अपना नाम नहीं बताता। इसी बीच हमें पता चलता है कि तांजीरो तो सिर्फ यहाँ पर सपना देख रहा है और वो 2 महीने से कंटिन्यू कोमा में था, जिसके चलते ही जब उन्हें पता चलता है कि तांजीरो कोमा से बाहर आ चुका है, इस चीज को देखकर सब लोग वहां पर इकट्ठे हो गए होते हैं और तांजीरो का हालचाल पूछ रहे होते हैं, जिस पर तांजीरो पूछता है कि बाकी सबकी कंडीशन कैसी है, जिस पर उसे बताया जाता है कि जेनित्सु को ज्यादा चोटें नहीं आई थी और वो अगले ही दिन रिकवर हो गया था, जिसके साथ ही उसे एक नए मिशन में भेज दिया गया है। वहीं पर साउंड हसीरा अपनी वाइफ के साथ ही चले गया था और उनकी कंडीशन भी ठीक है। जिस बात को सुनकर अपना तांजीरो पूछता है कि फिर इनोसुके का क्या हुआ, जिस पर उसे सब बता रहे होते हैं कि इनोसुके की कंडीशन काफी ज्यादा खराब थी क्योंकि उसकी बॉडी में पूरा जहर फैल गया था, पर इसके बावजूद भी वो जैसे तैसे सरवाइव कर चुका है। जिस पर तांजीरो कह रहा होता है कि यदि ऐसी ही बात है तो छत पर कौन लटका हुआ है। तभी सब लोग छत पे देखते हैं और उन्हें इनोसुके नजर आता है, जिसे देखकर वो लोग डर गए होते हैं। वहीं इनोसुके आकर सबसे बातें करता है, जिन बातों के दौरान ही तांजीरो को नींद आ गई होती है। इसके बाद इनोसुके जैसे ही ठीक होता है तो उसे भी एक मिशन में भेज दिया जाता है और वहीं पर तांजीरो धीरे-धीरे रिकवरी कर रहा होता है, जहां रिकवरी के दौरान वो पूछता है कि क्या उसकी शॉर्ट आ गई है, जिस पर उसे बताया जाता है कि उसका स्वॉर्डस्मिथ उससे काफी ज्यादा नाराज है क्योंकि उसने दोबारा से अपनी स्वॉर्ड तोड़ दी है और यदि उसे स्वॉर्ड चाहिए तो वो swordsmith village चले जाए, जिसके चलते ही वो काकुशी के साथ swordsmith village जा रहा होता है, जहां जाते हुए तांजीरो के आंख, मुंह, नाक, कान सब बंद कर दिए जाते हैं क्योंकि किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कि swordsmith village कहाँ है, क्योंकि यदि डीमंस को पता चल गया कि उन्हें मारने वाली शॉट को कहां बनाया जाता है तो वो उस जगह में ही तबाही मचा देंगे। इसके चलते ही जब तांजीरो को काकुशी लेकर जा रहा होता है तो किसी भी काकुशी को नहीं पता होता कि swordsmith village कहां पर है। इसके चलते ही हर बार एक नया नया काकुशी आकर तांजीरो को लेकर जाता है और वो लोग फाइनली swordsmith village पहुंच गए होते हैं, जहां का नजारा देखकर तांजीरो काफी ज्यादा खुश होता है। वहीं हमें इस विलेज में लव हासिरा मित्सुरी को दिखाया जाता है, जो कि हॉट स्प्रिंग में हॉट बात ले रही होती है और उसे अपने तांजीरो की आवाज सुनाई दे गई होती है। जिसके बाद तांजीरो इस विलेज के चीफ ताचिन से मिलता है, जिनसे बात करते हुए वो बताता है कि यहाँ पर होतारू की कोई भी गलती नहीं है, क्योंकि वो स्वॉर्ड को ही ऐसा यूज करता है जिसकी वजह से वो स्वॉर्ड बार बार टूट जाती है। जिस पर चीफ बता रहा होता है कि यहाँ पर तांजीरो की कोई भी गलती नहीं है और यहाँ पर गलती पूरी होतारू की है, क्योंकि उसने ही ऐसी फॉल्टी शॉट बनाई जो शॉट बार बार टूट जाती है और इसलिए यदि उसे होतारू मिलेगा तो वो लोग उसकी अच्छे से खबर लेंगे। साथ ही साथ यदि होतारू उसकी शॉट नहीं बनाएगा तो वो किसी दूसरे बंदे को तांजीरो की शॉट बनाने का ऑर्डर दे देंगे। इसलिए तांजीरो पहले जाकर विलेज को घूम रहा होता है, जहां पर उसे लोहारों का अड्डा नजर आता है, जहां पर वो लोग नेचर शॉट बना रहे होते हैं। जिस चीज को देखकर तांजीरो लोहारों का शुक्रगुजार होता है, क्योंकि वो लोग उनके लिए शॉट बना रहे होते हैं। इसके बाद तांजीरो हॉट स्प्रिंग जा रहा होता है नहाने के लिए। इसी बीच उसकी मुलाकात मित्सुरी से होती है, जो कि अपने तांजीरो से मिलने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड रहती है और वहीं पर तांजीरो मित्सुरी के चेस्ट को कवर अप करने में लगा होता है, क्योंकि उसकी बड़ी बड़ी चीजें कुछ ज्यादा ही एक्सपोज हो रही होती हैं। इसके बाद तांजीरो हॉट स्प्रिंग जाता है, जहां पर उसकी मुलाकात गेन्यू से होती है, जो कि वही बंदा होता है जिसके साथ उसने डीमन स्लेयर का टेस्ट पास किया होता है। इसलिए यहाँ पर तांजीरो उस बंदे से दोस्ती करने के बारे में सोच रहा होता है, पर वो यहाँ पर तांजीरो से दोस्ती करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं रहता। जिसके बाद तांजीरो मित्सुरी के साथ डिनर करता है और डिनर के बाद उससे बातें करते हुए पूछ लेता है कि वो भला एक हाशिरा क्यों बनी, जिस पर मित्सुरी बताना स्टार्ट कर देती है कि वो एक जेंटलमैन की तलाश में है जो कि उससे ज्यादा स्ट्रांग हो और उसकी काफी ज्यादा केयर करे। वहीं उसने सुना था कि हाशिरा काफी ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, इसलिए उसने काफी ज्यादा मेहनत करी और वो भी एक हाशिरा बन गई। जिन बातों को सुनने के बाद तांजीरो के कान फटे के फटे रह गए होते हैं। इसी बीच वहां पर एक काकुशी आती है जो कि मित्सुरी को बताती है कि उसका वेपन ऑलमोस्ट तैयार हो गया है और वो जाकर उसे देख ले। जिस बात को सुनकर मित्सुरी जाने लग गई होती है, पर जाने के पहले वो अपने तांजीरो से कहती है कि तांजीरो ने जिस अपर सिक्स डीमन को हराया है उसे हराने में अच्छे अच्छे के पसीने छूट जाते हैं, इसलिए यहाँ पर तांजीरो अब काफी ज्यादा स्ट्रांग हो गया है। जिस बात को सुनकर तांजीरो भी कह रहा होता है कि अभी भी उसे काफी ज्यादा हार्डवर्क करना है और काफी ज्यादा स्ट्रांग बनना है ताकि आगे जाकर वो मुजान को हरा सके।
जिस बात को सुनकर मित्सुरी तांजिरो के कान में जाकर कह रही होती है कि इस विलेज में एक सीक्रेट वेपन है, यदि वो उसे ढूंढ लेगा तो वो और भी ज्यादा स्ट्रांग बन जाएगा। और ये बोलकर मित्सुरी वहां से चले गई होती है। वहीं मित्सुरी की बात को मानकर ही अगले दिन तांजिरो तैयार होकर विलेज की तरफ निकल गया होता है, जहां आगे जाते हुए उसे रास्ते में मिस्ट हासिरा मोइचिरो नजर आता है, जो कि एक बच्चे से बात कर रहा होता है। और वहीं पर तांजिरो जब ध्यान से देखता है तो उसे बच्चे के साइड में एक फैमिलियर सा बंदा नजर आता है, जिसे देखकर उसे ध्यान आता है कि ये वही बंदा है जिसे उसने अपने सपने में देखा है और वो उसे पहचान गया होता है, जिसके चलते ही तांजिरो उस बंदे से बात करने के लिए जा पाता। इसके पहले ही यहीं पर एपिसोड का एंड होता है। सो गाइज, यही थी आज की वीडियो, और यदि आपको इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट और ऐसे ही एनिमे आपको एंजॉय करने हो तो आप इस वीडियो पर लाइक, comment और चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। सो टाकुस, अगली मुलाकात आपसे जल्दी होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.